कोन सी position में oral sex करना best होता है इसके बारे में बताईए कि सुछ के point of view से पूछ रहे हैं male के point of view से या female के point of view से चले मैं कोशेश करूंगी एक के करे दोनों के बारे में आपको बता सकूँ कि male के लिए कॉन सी position रही और female के लिए कॉन सी अब एक और चीज आप लोगों ने जो मुझे से पूछी है वो ये कि औरल सेक्स को और जादा प्लेजरेबल बनाने के लिए उसे और जादा मज़ेदार बनाने के लिए कुस तरीके बताईए तो बने रही है इस वीडियो में दोनों सवालों के जवाब आपको मिलने वाले और दोनों को मैं एक एक करके अच्छे से एक्स्प्लेइन करोगी जैसे कि आप लोगों ने कुस्टिन किया है कि और जादा मज़ेदार प्लेजरेबल बनाने के लिए तरीके बता है तो प्लेजरेबल बनाने का मतलब सेंसिटिविटी जादा महसूस होना मतलब आपको वह सेंसेशन अपने पीनस में जब जादा महसूस होगी तब ही तो वह आपके लिए आनंदे में होगा तो वह sensitivity महसूस कराने के तरीके होते है अभी आपकी जो फिमेल पार्टनर है वो कैसे करती है आपको और एक नॉर्मल सा तरीका के हाँ पैंट आपकी नीचे उतारी या जिप खोली या वटेवर आप जो फोल प्ले कर रहे हैं तो आपके पीनिस को सक करना शुरू कर दिया लेकिन अगर आपको संस्टिविटी जाद महसूस करने है उसे आनंद में बनाना है तो आप उसमें और भी चीज़ों को एड़ ओन कर सकते हो लाइक आइस क्रीम या लिक्विट चॉकलेट लगा कर भी सक कर सकते हो इससे क्या होगा आपके पीनिस के टॉप पर आपको चॉकलेट को चाट रही है बिल्कुल बच्चे की तरह आपको लिक्विट चॉकलेट या आइस क्रीम जो भी जो आपकी पसंदीदा आइस क्रीम है उसे लगा के आपको इस पीनिस को पूरी दरह से चाट जाना है तॉप से लेके नीचे तक अब आपकी कलाकारी आप जैसे चाट जाएए बच्पन में कभी आइस क्रीम चाटी है ना चाट चाट के वो सेंस्टिविटी वो मजा दुगना कीजिए अपने पार्टनर का देखो कैसे पगला आ रहा है कि मैं कोई नया तरीका बताए कुछ ऐसा पताए कि और जादा आनंद में हो सके प्लिसरेवन हो सके तो सेंस्टिविटी बढ़ाईए उसकी दूसरा तरीका हाथों को बांध कर औरल कीजिए यह बॉंड़िज का एक पार्ट होता है एमेजॉन पे चीज़े भी अबलेबल हैं कि हाथों को बांधने के लिए हटकडियां आती है टॉय के रूप में आप उसे बांध सकते हैं औ इसने आपने उसको हेल्पलस कर दिया और अब उसके पीनिस के साथ अप चैसे चाहे वैसे प्ले कर सकते हैं वह हेल्पलस है और चाहो तो उस सेम टाइम में आप आखो पर पट्टी भी उसके बांध दीजिए उसे पता नहीं लेगा उसके साथ क्या होने वाला आप क्या करन यह नए नए एक्सपेरिमेंट है एक्साइटमेंट के लेवल को बढ़ाने के और आपका पार्टनर आपसे यही मांग रहा है जी कि संस्टिविटी को कैसे बढ़ा है प्लेजर को और दुगना कैसे करें तो यह सब चीज़े आप एक्सपेरिमेंट छोटे छोटे कर सकते है अपने औरल सेक्स के तोरान थर्ड पॉइंट यह औरल प्ले आपके पार्टनर का मूड एन्हेंस करने उसका मूड खराब हो गया है तो उसका मूड बनाने आपकी कोई बात उसे बुरी लग गई है और आप माहोल सेट करना चाहते हो तो उस वक्त भी यह जो औरल प्ले है आपके लिए जबर्दस तरकीब साबित हो सकता है खासकर उन फिमेल के लिए कह रही है जो बात बात पर चुकना पसंद नहीं करती है लेकिन यह जुकने का तरीका उनको सही लगता है यह खासकर मैं उन फिमेल के लिए कह रही है जो बात बात पर सौरी मांगना पसंद नही तो वो इस तरह से जुक कर उसको ये साबित कर सकते है यार हाँ ठेक है हुई है मुझसे गलती हुई है बोले ना लेकिन ये उनके लिए बहुत असान हो जाता है कि हाँ चलो मैंने उसको खुश किया उसे औरल करके खुश कर सकते है चलो औरल करने का भी समय नहीं है वो माहौल तो deep smooth करके उसका mood बना सकती है mood बना मतलब ये ने के बब बेटे पर फूँद जाओ तो उसका mood ठीक कर सकती है उसे भी अच्छा लगेगा कि यार बाइड गल्ती दो मिड्ट के अंदर कौन सी गल्ती? क्या सी गल्ती? अच्छा बाइड गल्ती कि थी? वो भी मनी मन सोचेगा यार ऐसी गलती रोज किया कर कोई दिक्कत नहीं है मुझे देखो जो सेक्स है ना आप इसे बस एक ही तरीके से सोचते हो कि हमें अपने फिजिकल रोक्वार्मेंट पूरी करने है जोटे हमें इसका बहुत इंपोर्टन रोल होता है आपकी चोटी चोटी डЕली लाइफ की?.. छोटे की चाहते बहुत मांहीं रखते है और आपकी जो, लाइफ है सिफ सेक्स लाइफ नहीं है आपकी परस्नल लाइफ को भी खुशियों से भर देती है अब आपके दूसरे सवाल के ओपर बात कर लेते हैं कि औरल में की जाने वाली सबसे बेस्ट पोजिशन तो देखिए एक तो 69 पोजिशन है जो सब को ही पता है क्या होता उसमे दोनोफी मेल फीमेल पार्टनर एक दूसरी की अपोजिट डिरेक्शन लेड जाते हैं और उनका प्राइबिट पार्ट उनके मुग के एकदम सामने होता है और आप इसे सक करते हैं एक तो यह बजएशन होगी दूसरी पॉजिशन के एक मेल पार्टनर जो है वो खड़ा हूआ है standing पॉजिशन में और उसका समान भी खड़ा हूआ है और जोसकी female पार्टनर जो घुटनों के बल बैट जाती है इसे मारे डॉगी नहीं बनती हैं बितार घुटनों के बल यह थोड़ा से नीचे चुक्के बैठ जाती है कमफर्ट पोजिशन में और मुँ में लेके उसे सक करती है धर्ड पोजिशन के जो मेल पार्ट्नर है वो चीयर पे बैठा हुआ है और जो फिमेल है नीचे बैठी हुए और उसको सक्क कर रही है नाओ नेक्स्ट पोजिशन क्या होती है कि मेल पार्टनर जो है वो बैट पे लेट गया है और जो फिमेल है उसी के साइड में बैठ के उसको मुँ में लेके सक्क कर रही है एउर्इक बॉजिशन मैंने आपको बताईती ि कि फिमेल जो है वह को लेट जाती है और जो मेल पार्टनर है वह अपर से आके डारेक्टि उसके मूँ में पीनिस डालता है तो ये भी एक position होती है, जो मैंने first position बताई ये आपको 69 position और ये last position मैंने आपको बताई है, जिसे plumber, plank, blow job position कहते हैं, ये दोने थोड़ी से uncomfortable रहती है, इसमें oral sex आप करते हैं, तो है लेकि थोड़ा सा रहता है, uncomfort ही होता है, 69 position फिर भी एक बार को लोग कर लेते हैं, लेकिन जो ये वाली position मैंने बताई है, last में, plumber, blow job position ये तो uncomfort ही रहती है, इसमें महनत का काम है, एक जो male partner उसे मज़े लेने के लिए खुद महनत करनी पड़ती है, खुद अंदर भार करना पड़ता है, तब उसे वो एक rhythm मिलती है, और उसको मज़ा आता है, क्योंकि female की यहाँ ग इसको तो अगर आपको चूसना या घाना है, तो आपको बैट कर खाना पड़ेगा, तो यह जो position होती है, एक comfort नहीं होती हूँ, इस 69 पोजिशन है, यह किसी कि कमफ़र्ट जोन में आती है, तो किसी किसी कि कमफ़र्ट जोन में नहीं आती है, लेकिन बाकी की जो तीन पोज पूजिशन में आपको जो बेस्ट लगती है वो चूज कर लो और कर लो औरल सेक्स तो यह तो पूजिशन है मेल के पॉइंट अफिसे उसे जिसमें जादा मज़ा आरा उसमें वो करवा सकता और जिसमें उसकी फिमेल पार्टनर कमफर्ट फील कर रही है दोनों अपना देख स सकते हैं और इन तीनों पॉजिशन में से कोई एक चूज कर सकते हैं अब फिमेल के पॉइंट अफिसे अगर बात करूं तो फिमेल के पास इतनी वराइटी नहीं होती है उन्हें बस वही करना होता है कि बैट के कौर्णर में जाके बैट जाएंगी पैर चोड़े करके कोई वेरियेशन नहीं होती है सिस्टे ने पॉजिशन कर सकती हो एक फेस सिटिंग भी होता है जिसमें मेल जो है वह बैट पर लेड़ जाता है और जो फिमेल ऊपर से अपने वजाएना सीधा उसकी मूँ पर धर देती है मतलब चाट अभी से मुझे नहीं डगता इसमें को और सवालों के जवाब दे दियो और बता दिया आपको कि और से मज़ेदार बना सकते हैं और कौन सी पोजिशन आपको सूट करेंगी जिसमें आप कमफरटेबल फील करते हैं मेरे बताने से कुछ नहीं होगा लेकिन हां मैं फिर भी आपको वो पोजिशन बहा दी कि जिस त